हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत एक बार फिर से welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। इस वीडियो में आप देख रहे हैं West Indies women ODD cup का जो नया टूर्नामेंट शुरू होने वाला है, उसके पहला match Barbados women versus Windward Islands के वुमेन्स के बीच खेला जाने वाला है। तो उसके प्रीव्यू आप यहाँ पर देखने वाले हैं। तो प्रीव्यू शुरू करने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ। देखिए, अगर आपको फाइनल टीम चाहिए तो आपको क्या यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, टेलीग्राम पर जाके हमारे telegram channel को ज्वाइन करना पड़ेगा। तो आप कैसे ज्वाइन हो सकते हो, टेलीग्राम पर जाओ, जाके target win fantasy लिख के सर्च करो, वहाँ पर आपको 1.4 के प्लस उसको वाला जो चैनल मिलेगी वो चैनल आपको ज्वाइन बटन पर क्लिक करके ज्वाइन कर लेना है। साथ ही साथ अगर आपको लिंक चाहिए telegram channel की तो लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर उसका मिलेगी, तो वहाँ पर आपको लिंक पर क्लिक करना है। साथ में आप डायरेक्टली टेलीग्राम पर चले जाओगे, वहाँ पर आपको ज्वाइन बटन पर क्लिक करके ज्वाइन कर लेना है। तो गाइस अभी चलते हैं मैच की तरफ। देखिए कल शाम को सात बजे ये मैच खेला जाने वाला है। यहाँ पर प्रोविडेंस प्रोविडेंस स्टेडियम गयाना पर ये लीग का सारे मैचेस होगा। बेसिकली यहाँ पर बॉलिंग पिच रहता है, जैसे कि लास्ट जो टी ट्वेंटी टूर्नामेंट हुआ है वेस्ट इंडीज वोमेन का डोमेस्टिक में, तो वहाँ पर बॉलिंग पिच ही रहे थे। और साथ में यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात करें, देखिए टी ट्वेंटी में तो यहाँ पर नाइन्टी प्लस एवरेज स्कोर था, लेकिन यहाँ पर ओडीआई में 130 से लेकर 160 तक एवरेज स्कोर बनता है। साथ में यहाँ पर जो स्लो लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स बॉलर है उनको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है, और ऑफ ब्रेक बॉलर जिन्होंने right arm off break bowling डालते हैं उनको ज़्यादा हेल्प मिल सकते हैं। देखिए आज की मैच प्रेडिक्शन के बारे में बात करें, Barbados women fifty percent winning chances, Windward Islands women fifty percent winning chances, क्योंकि देखिए दोनों टीम यहाँ पर लास्ट में टी ट्वेंटी खेल के आ रहा है। ओडीआईज का सॉरी यहाँ पर ओडीडीज का उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस किसी के पास नहीं है, तो इसलिए दोनों टीम के पास सेम तरीके का विनिंग चांसेस होगा मेरे हिसाब से। अभी हम दोनों टीम के प्रॉब्लम playing xi देखेंगे। वो playing xi यहाँ पर आपको बिल्कुल टी ट्वेंटी जैसा ही लगेगा, क्योंकि देखिए वही प्लेयर्स यहाँ पर खेलने वाले हैं। साथ में अगर कोई चेंजेस होगा तो आपको बता दूंगा। उसी के साथ जो स्टैट्स है ये आपको रिसेंटली जो टी ट्वेंटी मैचेस है उसका स्टैट्स ही मिलेंगे, क्योंकि देखिए साल पुराना ओडीआई स्टैट्स ले लेके यहाँ पर कोई फ़ायदा नहीं है। आप रिसेंट में टी ट्वेंटी स्टैट्स देखिए, यहाँ पर कौन प्लेयर्स कैसे परफॉर्मेंस कर रहा है, कौन से प्लेयर यहाँ पर कैसे फॉर्म पर है, तो यही आपको देखना पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहले बारबाडोस वुमेन की तरफ से बात करते हैं, playing xi क्या रहने वाला है। K Knight Hayley Matthews, K Knight two यहाँ पर A Eleni, C Tait, S Selman, S Scantlebury, N Cumberbatch, S Carrington, A Williams और उसी के साथ रहने वाले एस ब्रूस। तो यहाँ पर अगर थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर बैटिंग ऑर्डर इधर उधर हुए तो आपको टेलीग्राम पर पता चल जाएगा। दूसरे टीम के बारे में बात करें, देखिए Windward Islands S N Adams opening करेंगे के होमर के साथ, ए फ्लेचर नंबर तीन पर, जेड जेम्स चार नंबर पर, क्यू जोसेफ आएंगे यहाँ पर नंबर पाँच पर, नंबर छः पर आ सकते हैं ई टूटिन, नंबर सात पर आएंगे सी नोएल, आठ नंबर पर पी एटीन है, नंबर नौ पर जे ग्लासगो और एम एडवर्ड और ए एडवर्ड यहाँ पर दस और ग्यारह नंबर पर आ जाएंगे। तो अभी हम देखेंगे वन बाई वन स्टैट्स, जैसे कि के नाइट बारबाडोस वुमेन की तरफ से सबसे पहले ओपनिंग करेंगे। रिसेंट स्टैट्स आप देखिए टी ट्वेंटीज़ में बारह बत्तीस चौदह, हेले मैथ्यूज बहुत अच्छे प्लेयर हैं, यहाँ पर टी ट्वेंटी ओ डी आई और ओ डी डी हर एक जगह यहाँ पर अच्छे परफॉर्मेंस कर रहा है हेले मैथ्यूज ने। देखिए तेईस इकतालीस चौहत्तर, साथ में तीन विकेट भी निकाला।
के नाइट पंद्रह दस रन, ए एलेनी तीन रन, साथ में यहाँ पर हर एक मैच में विकेट निकाला। लास्ट जो मैचेस इन्होंने खेला एक दो दो तीन मैच खेल के पाँच विकेट निकल चुके हैं। सी एट उतना अच्छा फॉर्म पर नहीं है तो आप इसको इग्नोर कीजिए, तीन रन बनाए सिर्फ। एस सेलमन हर एक मैच में लगभग विकेट निकालता है, एक विकेट एक विकेट निकाला। स्कैंटलबेरी का कोई रिकॉर्ड नहीं है, कमार बैच उतना अच्छा नहीं रहने वाला है। नंबर आठ पर बैटिंग कर रहा है, साथ में यहाँ पर रन भी नहीं बना रहा है, सात रन किए लास्ट मैच पर। एस कैरिंगटन उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहने वाला है। ए विलियम्स एक विकेट निकाले। एस ब्रूस जो लास्ट टी ट्वेंटी मैचेस इन्होंने खेला वो टी ट्वेंटी मैचेस पर हर एक मैच में विकेट निकाला। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि तीन मैच पर इन्होंने पूरे चार चार ओवर करके बॉलिंग डाली और तीन विकेट तीन विकेट और एक विकेट, मतलब तीन मैच खेल के यहाँ पर सात विकेट निकाला। मतलब आप समझ सकते हैं कि हर एक मैच में दो प्लस विकेट लेने की इनका एवरेज बन सकते हैं, तो इसलिए आपके लिए एक मस्ट पिक ऑप्शन रहने वाला है। लेकिन देखिए वो ओडीडी सॉरी यहाँ पर टी ट्वेंटी था, लेकिन ये ओडीडी है तो यहाँ पर परफॉर्मेंस कुछ चेंजेस भी हो सकते हैं, क्योंकि देखिए जो प्लेयर्स टी ट्वेंटी में अच्छा करते हैं वो ओडीडी में अगर अच्छे ना करें तो वहाँ पर कोई आश्चर्य की बात नहीं है, ऐसा भी हो सकते हैं। आप देख लीजिए अभी कौन कौन से प्लेयर बारबाडोस जोन की तरफ से आपके लिए अच्छे पिक रहने वाले हैं इस मैच पर। के नाइट, हेली मैथ्यूज, के नाइट, एलिनी, सेलमैन, ए विलियम्स और यहाँ पर एस ब्रूस। तो ये सात प्लेयर्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब से देखिए इनमें से एस ब्रूस है, तो ये सात में से आपको चार पाँच छः सात आप जितने चॉइस कर सकते हो आपके लिए अच्छे होगा हर एक प्लेयर। अभी विंडवर्ड आइलैंड वुमेन्स की बात करते हैं। देखिए एस एन एडम्स ओपनिंग की थी के होमर के साथ, बारह रन बनाए थे, होमर यहाँ पर ग्यारह एक सात रन किए। ए फ्लेचर कैप्टनसी कर रहे टीम के लिए। देखिए टी ट्वेंटी में इन्होंने अप the order batting करने आए थे, लेकिन ओडीडी में उतना आगे नहीं आएंगे मेरे हिसाब से, क्योंकि देखिए ओडीडी में आपको पचास ओवर खेलने को मिलता है, वहाँ पर जो प्रॉपर बैट्समैन होते हैं उनको ही ज़्यादा से ज़्यादा चांस मिलना चाहिए रन स्कोर करने के लिए। देखिए टी ट्वेंटी में तो कोई भी आके यहाँ पर हिटिंग करके थोड़ा बहुत रन स्कोर करते हैं, जैसे कि आपने ए फ्लेचर को देखा होगा, बेसिकली एक प्रॉपर बॉलर है, लेकिन बीस तीस सोलह रन किए, दो जीरो और एक विकेट निकाला। लेकिन मेरे हिसाब से इसकी ऑर्डर थोड़ा नीचे होना चाहिए, जेट जेम्स से आगे नहीं होना चाहिए। देखिए जेट जेम्स अच्छे प्लेयर है, तेईस रन अट्ठाईस रन और बॉलिंग की साथ में यहाँ पर विकेटलेस गए। उसके साथ देखिए यहाँ पर क्यू जोसेफ एक रन तेरह रन एक विकेट जीरो विकेट तीन विकेट निकाला, अच्छे ऑप्शन रहने वाले आपके लिए। ई टूटीन विकेट कीपिंग ऑप्शन पर आपको मिलेगी, उतना अच्छा नहीं रहने वाला है। सी नोएल इनकी रिकॉर्ड्स भी अच्छा नहीं है। पी एटी ने लगातार जीरो बनाया, जीरो पर आउट हुए, डक पे आउट हुए और तीन मैच खेल के यहाँ पर दो जीरो और दो विकेट चार विकेट निकाला। जे ग्लासगो की बात करते हैं, तीन रन एक रन, बैटिंग में फ्लॉप गए, नंबर नौ पर बैटिंग करते हैं, चार विकेट जीरो विकेट एक विकेट। देखिए अभी आपको जो प्रॉपर बैटिंग ऑर्डर है उसके अंदाज़ा लग सकता है, लेकिन आपको कॉन्फर्म न्यूज नहीं मिलेगी जब तक मैच ना हो रहा है।
मैच होने के बाद आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि ऐसे ही होगा, क्योंकि ओडीडी में उतना अच्छा चेंजेस नहीं रहते हैं जैसा कि टी ट्वेंटी में होता है। M Edward zero run, A Edward कोई स्टार्स नहीं है। तो अब देख लीजिए विंडो राइडर्स की तरफ से कौन कौन से प्लेयर आपके लिए इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। Adams, Homer, Fletcher, Z James, Q Joseph दो टीम अच्छे हो सकते हैं। ग्लासगो पी ए ने। तो यहाँ पर ये सात प्लेयर्स आपके लिए बहुत ही, सात नहीं यहाँ पर हो गए आठ प्लेयर्स। तो ये आठ में से आपको चार पाँच छः सात जितने चॉइस चाहिए आप कर सकते हो, आपके लिए बहुत ही अच्छे रहने वाला है। और गाइस इसके साथ एक बात देखिए, यहाँ पर जो प्लेयर्स है तो आपको पाँच छः सात नंबर तक आप बैट्समैन को ले सकते हो, क्योंकि देखिए पचास ओवर बैटिंग करने को मिलेंगे। अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप भी हो जाए तो वहाँ पर नीचे जो बैट्समैन आएंगे उसके पास ओवर्स रहेंगे, चांसेस रहेंगे, तो वो अच्छा भी कर सकते हैं। तो अब ऐसा मत समझिए कि आप सिर्फ और सिर्फ टॉप ऑर्डर में दो से तीन जो बैट्समैन होगा उसको ले लिए, बाकी नीचे नीचे वाला बैट्समैन को आप यहाँ पर इग्नोर कर रहा हो, तो ये आपको नहीं करना चाहिए। आपको ऑप्शंस करके यहाँ पर चॉइस करना चाहिए। मतलब कि आप सोचिए कि एक पाँच या छः नंबर वाले बैट्समैन को यहाँ पर खेलने को मिलेंगे तो आप उनको पिक करो। दो से तीन नंबर तक बैट्समैन को आप ड्रॉप भी कर सकते हो, क्योंकि देखिए अगर आपको लगे कि विकेट से जल्दी गिरेंगे तो आप टॉप ऑर्डर को ड्रॉप करो और मिडिल ऑर्डर टेलेंडर को लो, आपके लिए अच्छे हो सकते हैं। तो ये रहेगा स्टैट्स और की बात। अभी चलते हैं डेमो की तरफ। वहाँ पर हमने एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बना के आपको दिखाएंगे, लेकिन वो टीम सिर्फ और सिर्फ डेमो टीम रहने वाला है। फाइनल टीम आपको टॉस के बाद लाइनअप आने के बाद हमारे telegram channel पर ही मिलेंगे, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी। तो देर किस बात की गाइस, अभी के अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लो। वहाँ पर आपको स्मॉल लीग के एक सेफ टीम के साथ साथ जो कि हेड टू हेड और थ्री मेंबर के लिए बेसिकली रहता है, उसके साथ आपको चार से लेकर छः तक ग्रैंड लीग के ऑप्शन भी मिल जाएंगे, जिसमें आप सजेशन लेके खुद की ग्रैंड लीग्स के अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो गाइस देखिए बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं कि हमारे टीम को कॉपी कर लेते हैं। देखिए गाइस आप टीम को कॉपी मत कीजिए, आप वीडियो ज़रा से ध्यान दे के देखिए और अच्छे से नॉलेज गेन कीजिए और खुद की अच्छी टीम बनाइए, तभी आपको जीतने की खुशी मिलेगी। तो अभी चलते हैं टीम की तरफ। तो गाइस यहाँ पर डेमो टीम पर रहने वाला है के नाइट, बिल्कुल सेफ ऑप्शन। यहाँ पर ए एडवर्ड ई थर्टीन एस करेंट अगर खेले तो आपको इन्हें ग्रैंड लीग पर ट्राई करना चाहिए। बैटिंग सिस्टम की बात करें, के नाइट, एम एडवर्ड और जेड जेम्स तीन टॉप चॉइसेस रहने वाले हमारे टीम पर। बाकी बात करें यहाँ पर N Cumberbatch, A Williams, C Tate, C Noel, आप ग्रैंड लीग्स पर इनको ट्राई कीजिए, आपके लिए ग्रैंड लीग पर अच्छे हो सकते हैं, लेकिन स्मॉल लीग पर उतना सेफ ऑप्शन नहीं रहने वाला है ये प्लेयर्स। ऑलराउंडर की बात करें देखिए Deandra Dottin T twenty leagues में नहीं खेला, लेकिन अगर यहाँ पर खेल जाए तो आपके लिए मास्ट पिक ऑप्शन रहेगा, तो इसलिए हमने इनका नाम नहीं लिखा, क्योंकि लास्ट जो सीरीज हुआ, लास्ट जो टूर्नामेंट हुआ West Indies women T twenty tournament जो हुआ था, तो वहाँ पर नहीं खेला, तो इसलिए हमने इनको पिक नहीं किया प्लेइंग सही पर। अगर खेल जाए तो आपके लिए अच्छे पिक्स, साथ में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए भी बेहतरीन चॉइस। तो अभी हमारा टीम पर रहने वाले देखिए हेले मैथ्यूज, के होमर, उसके साथ रहेंगे एस एडम्स जो कि ओपनिंग करेंगे। शायद टी ट्वेंटी की खराब परफॉर्मेंस की वजह से लोगों ने इनको नहीं पिक कर रहा है, लेकिन ये प्लेयर अच्छा है, अच्छे कर सकते हैं इस मैच में। एस करेंट आपके लिए ग्रैंड लीग पर अच्छे हो सकते हैं। पी एटीनो को आप as a bowler grand league पर पिक कर सकते हो, नहीं तो आप इसको इग्नोर भी कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन की तरफ चले, A Fletcher must pick option, S Selman, उसके साथ एस कोलैंड और क्यू जोसेफ, जो चार टॉप चॉइसेस हैं यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन पर, वो हमारे टीम पर रहेंगे। हमने सिर्फ यहाँ पर एक ही रिस्क लिया जो कि है एस एडम्स, तो ये इसको तो आप रिस्क नहीं कह सकते क्योंकि देखिए ओपनिंग पर आते हैं, साथ में यहाँ पर ओडीडी है पचास ओवर के मैच, तो इसलिए इनके पास अपॉर्चुनिटी रहता है। टिक्के खेलेंगे, रन्स बनाने की कोशिश करेंगे, अगर फ्लॉप हो जाए तो वो अलग बात है, लेकिन रन्स बनाने की कोशिश जरूर करेंगे। अगर बीस से लेकर तीस रन भी बना दे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है ये प्लेयर्स एस एडम्स। अभी हम कैप्टनसी और वाइस कैप्टन के बारे में सोचेंगे। देखिए हेली मैथ्यूज यहाँ पर सेफ कैप्टन, उसी के साथ ये फ्लेचर एक अच्छे ऑप्शन और साथ में यहाँ पर के नाइट भी एक अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। तो देखिए डॉटिन को हमने पिक नहीं किया, लेकिन डॉटिन यहाँ पर और एक दूसरे से ऑप्शन आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर हमने सिर्फ आप मान लो डॉटिन को पिक किया, आप इनकी वाइस कैप्टन और कैप्टन की चॉइस देख सकते हो, forty seven point nine one percent, eighteen point three seven percent. अगर ये खेले तो आपके लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए भी अच्छी चॉइस बन सकता है। तो फिलहाल ये लास्ट लीग नहीं खेला तो इसलिए हम उनको नहीं पिक कर रहा हूँ। हो सकता है कोई इंजरी के कारण ये नहीं खेल रहा है, तो ऐसा कोई अपडेट्स हमारे पास अभी नहीं है। अगर कोई अपडेट्स आ जाए तो आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म कर दूंगा। तो फिलहाल हेले मैथ्यूज कैप्टन, उसी के साथ ए फ्लेचर यहाँ पर वाइस कैप्टन आने वाला है। सेव करके आपको प्रीव्यू दिखाऊंगा, प्रीव्यू में थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस कर देंगे। देखिए के नाइट है विकेट कीपरिंग ऑप्शन पर, बैटिंग में है के नाइट, जेड जेम्स, एम एडवर्ड, तीन प्लेयर्स। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें Hayley Matthews, K Homer, S Adams, ये तीन प्लेयर्स रहने वाले हैं। बॉलिंग सेक्शन की बात करें यहाँ पर S Connell, A Fletcher, S Selman, Q Joseph, ये चार प्लेयर्स रहने वाले हैं। हमारी टीम का जो सेफ कैप्टन है वो है Hayley Matthews, safe vice captain है ए फ्लेचर। तो आप चाहो तो ग्रैंड लीग पर यहाँ पर के नाइट, यहाँ पर विकेट कीपरिंग ऑप्शन पर जो के नाइट है, M Edward, K Homer, S Adams opening करेंगे। साथ में रेस सेलमैन और एस कॉनेल के साथ भी जा सकते हो। आपके लिए इस सात ऑप्शन अच्छे ग्रैंड लीग पर कैप्टन और वाइस कैप्टन चॉइस बन सकते हैं। तो ये रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलेगी, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर मिलेंगे। तो लिंक में क्लिक करके आप डायरेक्टली हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो देर किस बात की, अभी के अभी small league grand league team के लिए हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको सारे के सारे टीम्स डिटेल्स, मैच के रिपोर्ट्स मिल जाएंगे। तो अगर आपको वीडियो यहाँ पर पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हो तो यहाँ पर सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि आने वाले सारे वीडियोस अपडेट्स सब तक पहले मिल जाए। और एक अच्छा टीम, अच्छा सा टीम बनाए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best. मिलता है अगले वीडियो पर।